नमस्कार मैं हूँ आपके साथ सोन्यारू करेंगे देश और प्रदेश की बड़ी ख़बरों की ओर से घटनाए क्यों हो रही हैं ये पत संचलन कंचन भवन से शुरू होकर बीच बाजार से होकर थाना परीसर से लोटकर कन्या हायल सेकेंडरी विध्याले सराई में भजा पूजन व शस्त्र पूजन कर संपन हुआ महराष्ट चुनाव को लेकर दिली में कॉंग्रेस का मंथन शुरू हो गया है कॉंग्रेस अध्यक्ष मलीकार जुन खरगे के आवाज पर बैटक की गई इस बैटक में राहूल गांधी और प्रभारी रमेश्र चिन्नी थला समेत कई राजनेता मौजूद रहे दो घंटे तक चुनावी रणती और घोशनापत्र को लेकर चर्चा हुई सुत्रों की माने तो कॉंग्रेस महराष्ट की खानुन विज़स्ता को भी मुद्दा बनाएगी M.V.A. में करीब 250 सीटों पर सहमती बन चुकी है जल्दी बाकी सीटों पर भी सहमती बन जाएगी महराष्ट में CM FACE को लेकर कोई चर्चा नहीं हुई है राहूल गांधी ने नेताओं को अती आत्म विश्वास से बचने को कहा है जमीनी स्तर के कारे करताओं और लोगों से जुड़ने के निर्देश दिये हैं राजधानी दिल्ली में अपराधी बेलगाम है चाकुबाजी की घटनाओं ने खानूर मिवस्ता पर सवाल खड़े कर दिया है मामूली बात पर चाकुबाजी रुकने का नाम नहीं ले रही ताजा मामला उतरपूर्वी दिल्ली के हश विहार इलाके का है जहां ठीक से बाई चुलाने की नसीहत देना दो भाईयों को महंगा पड़ गया बाईक सवार ने दोनू भाईयों पर चाकुबाजी से ताबा तोड़ हमला कर दिया हमले में घायल बड़े भाई की मौत हो गई जबकि छोटा भाई घायल हो गया फिलहाल पुलिस ने मृत्त के शव को पोस्मार्टम कराकर परिजनों को सौप दिया है और इस मामले की जाच में जुड़ गई है मारवार जंक्शन मुख्याले में यातायात व्यवस्ता सू व्यवस्तित करने के लिए जिलह पुलिस अदिक्शक के निर्देश से मारवार थाना पुलिस द्वारा अभ्यान की शिरुवात की गई थाना दिकारी सरोज बैर्वा ने आज मारवार जंक्शन के सिंधी बाजार मारवारी बाजार आउवा रोड अस्पताल रोड पर यातायात नियम तोने वाले 20 से अधिक वाहनों के चलान काटे थाना दिकारी ने बताया कि दीपावली पर्व को देखते हुए मुखे बाजार में यातायात व्यवस्ता सू व्यवस्तित करने के उदेश से इन अभ्यान की शिरुवात की गई है एर इंडिया के विमान को बम से धंकी के बाद दिल्ली डायवर्ट किया गया इस फ्लाइट के सभी यात्री सुरक्षित बताया जा रहे है जानकारी के मुताबिक मुंबई से नियू यॉवस्त जा रहे है एर इंडिया के विमान को बम की धंकी के बाद सोमवार को दिल्ली एरपोर्ट पर डायवर्ट कर दिया गया पाले जिले की मारवार जंक्षन नगरपालीका पर राज्य सरकार के आदेश एवं दिर्देश से नवनियोक्त अधिशासी अधिकारी विक्रम सिंग राठोल ने आज एकार्यभार घरन किया नगरपालीका के समस्त कर्मिको पाश्रदो स्थानिय नगर वासियो ठेकेदार पत्रकार संग द्वारा उनका माला एवं साफा द्वारा स्वागत किया गया खबर बगहा से है जहां बार प्रभावित इलाकों का बीजेपी नेता तुशार सिंग ने दौरा किया पेड़ित किसानों और ग्रामिलों को मौवजा दिलाने की डिप्टी सियम समराच चौदरी से मांग की है हलाकि सरकार ने बार पेड़ितों को साथ हजार रोपे की ततकाल मदद की है लेकिन आर्थिक रूप से डेमेज लोगों ने फसल शती और घर बनाने को लेकर सरकार इस तर पर प्रशासन से राहत की मांग की है नेपाल से जो पानी आया था बार वाला उसके चलते नीचले इलाका में बगहां में और आसपास के इलाकां बहुत शती हुआ है सरकार सबको 77,000 रुप्या करके मुआबजा दिया है लेकिन हम जाते हैं कि जो भी फसल नुक्सान हुआ है उसका मुआबजा सरकार दे और जितने लोगों का घर छती हुआ है उसको फिर से सरे यहां जो 39 तरी को पानी आया नाइपाल से वो 5-6-7 लाग पानी था यहां बांध तूट गया यहां बहुत नुक्सान हो गया धान और इंख और इसे से बहुत शाली घर भी नुक्सान हो गया है अंटीपीसी सिंग रॉली शक्तिनगर में दुर्गा पूजा समेती द्वारा दुर्गा पूजा बड़े श्रद्धा भाव एवं आस्ता स्यायजित किया गया इस साल एंटीपीसी सिंग रॉली में शार्दिय नवरात्र की शष्टी तिथी के श्रवावसर पर मादुर्गा की मूर्ती का अनावरण मुख्या थिती राजीव अकोटकर पर्योजना प्रमुक एंटीपीसी सिंग रॉली और पियूशा अकोटकर अध्यक्षा विनीता सम सिंग रॉली जिले के सरई थाना अंतरगत गुपता वा जैसवाल परिवार के बीच पुराने विवात को लेकर युवक पर जानलेवा हमला हुआ जिससे युवक विकास कुमार गुपता खायल हो गया बतादे कि युवक पेशिश सिक्षक है जो विध्या ले जा रहा था इस पुलेस अदिक्षक सिंग रॉली निवेदीता गुपता ने कहा कि आरूप्यू की गरफतारी के लिए दल भेजा गया है जल्दी मामले का खुलासा होगा सिग्रोली जलाप्रशासन की कड़ी सुरक्षा वैवस्ता के बीच राजमाता चुनकुमारी स्टेडियम में भारी जन सेलाप के बीच भगवान राम की पूजा अर्चना और दीप्रज्वलीत कर 45 के रावण का पुतला देहन किया गया इस दौरान आयोजन करताओं ने उपस्तित जन प्रतिनीधियों का आभार व्यक्त करते वे आम जलता का आभार प्रदशन किया राम और रावण ये दुनों नाम जो है अधि राम है तो रामन भी है ये भी मान किते हैं केवल इतना ही संदेश हम कहने चाहते हैं कि राम सत्त पे असत्त काजीश करके दिखाया देशर प्रदेश की बड़ी खबरों में फिलाल इतना ही आगे की तवाम खबरों के लिए बने रही हमारे साथ नमस्कार